तो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट का जो सवाल रहता है और वो एक बहुत जायज़ सवाल भी है कि किस तरीके से मैं IITJAM जैसे एग्जाम की प्रिपरेशन करूँ और मेरे ग्रेजुएशन में भी अच्छे मार्क्स आए, है ना? यानी कि अगर आप ग्रेजुएशन के स्टूडेंट हो तो किस तरीके से IITJAM की उस प्रिपरेशन कर सकते हो। तो इसके बारे में आज एक डिटेल में स्ट्रक्चर वाइज, अ, डिस्कशन करते हैं कि भाई अगर कोई बच्चा IITJAM क्रैक करना चाह रहा है और वो बीएससी फाइनल ईयर में है तो क्या करें। देखिए, अगर आप सेकेंड ईयर में हो, फर्स्ट ईयर में हो तो आप IITJAM का पेपर नहीं दे सकते हैं। हाँ, आप प्रिपेयर कीजिए और ऐसा मत समझिए कि मैं तुक्का मारने के लिए IITJAM सेकंड ईयर में दे दूं, है ना। आप IITJAM तभी दीजिए जब आप थर्ड ईयर में पहुंच जाते हैं। सेकंड ईयर में कोई ट्रायल बेसिस पे नहीं देना है। आप प्रिपरेशन कीजिए सेकंड ईयर में IITJAM की, और जब आपको लगे कि मेरी प्रिपरेशन जो है पूर्ण तरीके से कंप्लीट हो चुकी है, मेरी प्रिपरेशन अब जो है 100% सही हो चुकी है, अब मुझे चले जाना चाहिए पेपर देने, तो आप तभी ट्राई करो। ऐसा नहीं कि एक ट्रायल बेसिस पे मैं चले गया कि भाई नहीं इस बार देख लेते हैं कि, अ, कितने नंबर आते हैं और फिर अगली बार हम अच्छे से तैयार करेंगे। नहीं, आप एक ही वन शॉट में दीजिए, फाइनल ईयर की प्रिपरेशन कीजिए। जब आप फाइनल में चले जाएंगे तो उसके साथ IITJAM का पेपर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए, सबसे पहले होता है आपका टाइम मैनेजमेंट, क्योंकि अगर आप कॉलेज गोइंग स्टूडेंट है, अगर आप बीएससी के भी स्टूडेंट है, तो सबसे पहले आपका जो पहला सिद्धांत होना चाहिए टाइम को मैनेज करना। अब टाइम को मैनेज करना सबके हाथ में होता है और याद रखिए ज़िंदगी में वही आदमी है ना सक्सेसफुल होगा जो इस चीज़ को मैनेज करना सीख गया। टाइम से बड़ी कोई भी दुनिया में ताकत नहीं है, टाइम से बड़ी चीज़ कोई भी नहीं है। पैसा कभी भी टाइम से बड़ा नहीं हो सकता, क्योंकि अगर आपके पास टाइम है तो ही आप पैसा कमा सकते हैं। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप पैसा नहीं कमा सकते हैं, या आप अच्छे जो काम करना चाह रहे हैं वो नहीं कर सकते। सबसे पहली चीज़ है आप अपने टाइम को मैनेज कीजिए। जैसे आपने सोच लिया कि मुझे इतने बजे से, मान लीजिए जनरली बच्चे नाइन ए एम से लेके, ठीक है, फोर टू फाइव पी एम तक कॉलेज में रहते हैं। ये टाइम मैं आपको बिल्कुल फ्री दे दे रहा हूँ, इस टाइम में आप कॉलेज में रहते हैं, तो अपना इवनिंग का टाइम चूज करिए, ठीक है। आजकल ऑनलाइन ऑफलाइन बहुत सारे इंस्टीट्यूशन है, ऑन ऑफ ऑफलाइन तो आप जा नहीं पाओगे, तो ऑनलाइन में अगर आप प्रिपेयर करना चाह रहे हो तो बीएससी के साथ साथ जैसे ही 5 बजे आप उठते हैं, 6-7 बजे से अपना सेवन टू एट या seven to nine, seven to nine P M तक आप कोशिश कीजिए कि आप जो है ऑनलाइन क्लासेस करें, अपनी ऑनलाइन क्लासेस करें, है ना। चाहे आप रिकॉर्डेड बैच ले रहे हो, चाहे आप लाइव बैच ले रहे हो, तो इस टाइम को आप याद रखिए कि ये टाइम आपको क्या करना है, क्लास के लिए देना है, ठीक है। क्योंकि आप थके भी होंगे इस टाइम पे, तो आप क्लास को देखेंगे और अपने शॉर्ट नोट्स, अपने जो प्रॉपर नोट्स टीचर आपको बता रहा है, वहाँ पे जो पढ़ा रहा है वो बना लीजिए, ठीक है, इस टाइम पे, क्योंकि आपको बहुत ज़्यादा मन नहीं करेगा क्वेश्चन करने का। क्वेश्चन करने वाला सीन सुबह रखिए। फिर इसके बाद ये आपने ऑनलाइन क्लास की, बहुत अच्छी बात है, सब कुछ कर लिया। फिर आपका जो भी कॉलेज का काम है, ठीक है, कॉलेज का काम है वो करिए। उसके साथ साथ होमवर्क, असाइनमेंट जो भी मिलते हैं आपको कॉलेज के थ्रू, या जो भी चीज़ें आपको मिलती है कॉलेज की, वो आप कंप्लीट कर लीजिए रात को, ठीक है। तो रात को आपने 2 घंटे IITJAM के लिए प्रिपेयर किया, ऑनलाइन क्लासेस देख के, है ना, अपने नोट्स बना लिए, क्लास के ड्यूरेशन में ही अपने नोट्स प्रिपेयर कर लीजिए। अब जब आप मॉर्निंग पे उठें, जैसे कल मैंने एक क्लास पढ़ी थी, तो मॉर्निंग पे उठ के आपको 1 से 2 घंटा, 1 टू 2 आवर जो है IITJAM की सेल्फ स्टडी को देना है। देखो सेल्फ स्टडी वो चीज़ है जो बच्चे इग्नोर करते हैं, यही सिलेक्शन में आपकी रिकॉर्ड बनेगा। अगर कोई बच्चा सेल्फ स्टडी पे बहुत अच्छा ध्यान देता है तो श्योर है कि उसका सिलेक्शन हो जाएगा। तो आप 1 से 2 घंटा मॉर्निंग के टाइम पे क्या करो, जो भी कल आपने पढ़ा था, मान लीजिए आपने 2 घंटे की क्लास ली, तो 2 घंटे के अंदर में आपने जो भी टॉपिक पढ़ा था, आपने उसके रफ नोट्स बना लिए थे क्लास के वक्त। अब उसके बहुत प्यारे से शॉर्ट नोट्स बनाइए, शॉर्ट नोट्स बनाइए जिसमें आप कंसेप्ट लिखिए, फॉर्मूला लिखिए, सब कुछ लिखिए, ठीक है। ये आपको 15-20 मिनट में आपका ये काम हो जाएगा। फिर उसके बाद आपने आज जो टॉपिक पढ़ा, मान लीजिए मैंने एक टॉपिक पढ़ा, अ, हमने आइगन वैल्यू और आइगन फंक्शन का एक टॉपिक पढ़ा, तो आपने क्या करना है, आपके जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है या असाइनमेंट्स आपको प्रोवाइड होते हैं, ठीक है, नहीं है तो आप ऐप पे जाके नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पे जाके फ्री ऑफ कॉस्ट असाइनमेंट जाके डाउनलोड करके वहाँ पे असाइनमेंट से क्वेश्चन कर सकते हैं या प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर सकते हैं टॉपिक वाइज। तो आपने क्या किया, आइगन वैल्यू और आइगन फंक्शन के आपको पता चला कि IITJAM में हर साल एक क्वेश्चन आ रहा है, ये मेरे पास असाइनमेंट है, तो आपने उस टॉपिक के सारे क्वेश्चन लगा लिए, ठीक है। जो क्वेश्चन नहीं आ रहा है आपने उसको मार्क कर लिया, फिर उसका कंसेप्ट देखा, फिर भी अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो रख दिया और टीचर से पूछने के लिए कि आप ग्रुप से बच्चों से पूछ लो या टीचर से पूछ लो, पर क्वेश्चन नहीं छोड़ना है। ऐसा नहीं कि क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो छोड़ देते हैं कि यही क्वेश्चन थोड़ा आ रहा है, नहीं, ये आपका हो सकता है ये क्वेश्चन आपके कंसेप्ट बिल्डिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट था, आपने छोड़ दिया। तो इस तरीके से सबसे पहली चीज़ आपने क्या कर ली, टाइम मैनेजमेंट करनी है। दूसरी चीज़ आपको रखना है सेल्फ मोटिवेशन, है ना। सेल्फ मोटिवेट करने के लिए, सेल्फ मोटिवेट करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, आप मेडिटेशन कर सकते हैं, ठीक है। ये बहुत ज़रूरी है स्टूडेंट लाइफ में मेडिटेशन। मेडिटेशन और कम से कम आप जो है हाफ एन आवर, आधा घंटा अपनी एक्सरसाइज कीजिए, बॉडी को इस स्टिफनेस जो है उसको दूर कीजिए बॉडी की। आपकी बॉडी कम से कम ये अलाउ करे कि आप देर तक बैठ सकते हो, पढ़ सकते हो। तो इसके लिए आपको मेडिटेशन और जो आप सुबह के टाइम पे एक्सरसाइज वगैरह करेंगे वो बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी, ठीक है। तो दूसरी चीज़ है सेल्फ मोटिवेशन, तो इस, इससे आपको सेल्फ मोटिवेशन भी आएगा और आप डिसिप्लिन भी रहेंगे, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है स्टूडेंट लाइफ में, इसको इग्नोर बिल्कुल नहीं करना है। तीसरी चीज़, अभी टेस्ट सीरीज देने की ज़रूरत नहीं है, अभी अपना कोर्स पूरा कीजिए। IITJAM के लिए स्पेशली दिसंबर तक कुछ भी नहीं करने की ज़रूरत है, दिसंबर तक अपना पूरा सिलेबस पूरा करिए, रिवीजन करिए, जो भी हो सकता है कंप्लीट अपने ऊपर कॉन्फिडेंस लाइए, शॉर्ट नोट्स बनाइए, कॉन्फिडेंट में लाइए खुद को कि मेरा सिलेबस हो चुका है, मेरे सब कुछ हो चुका है, अब मुझे केवल टेस्ट सीरीज देनी है। इस जनवरी का पूरा महीना, एक महीना मिलता है तो डेली हर दूसरे तीसरे दिन आपको टेस्ट देना है। एक टेस्ट सीरीज परचेज कर लीजिए, 400-500 में आपको कहीं पे भी टेस्ट सीरीज मिल जाएगी बहुत अच्छी, जिसमें सबसे पहले आप करिए टॉपिक वाइज टेस्ट। सबसे पहले दीजिए, लगभग स्टार्टिंग के 2 हफ्ते टॉपिक वाइज टेस्ट दीजिए। जैसे ही आपको टॉपिक वाइज टेस्ट आपने कंप्लीट कर लिए, ठीक है, रिवीजन करने के साथ साथ आपने टॉपिक वाइज टेस्ट दे दिए, अब जाइए फुल लेंथ टेस्ट पे, ठीक है, फुल लेंथ टेस्ट दीजिए और देखिए क्या मैं फुल लेंथ टेस्ट में अच्छा स्कोर कर पा रहा हूँ। हाँ, अगर आप अच्छा स्कोर कर पा रहे हैं तो आप IITJAM आराम से क्रैक कर सकते हो, आईआईटी जहाँ आप जाना चाह रहे हो, ड्रीम आईआईटी, वहाँ पहुँच सकते हो। तो टाइम मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है बीएससी के साथ, बहुत बड़ा नहीं है। जब आपकी बीएससी के एग्जाम होते हैं, जैसे कल एग्जाम है या परसों एग्जाम है, तो आप 2 दिन का गैप ले लीजिए IITJAM से। जैसे मान लीजिए 3 दिन बाद मेरा एग्जाम है, तो 2 दिन आपने बीएससी के लिए पढ़ा, तीसरे दिन आपने एग्जाम दिया, तो उन 3 दिन का गैप ले लीजिए। जहाँ मतलब 3-3 दिन आप अपने पेपर को दे सकते हो। तो 2-3 पेपर होते हैं, 4 पेपर, 5 पेपर कम से कम, तो बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता उसमें। तो आप आराम से ईजिली मैनेज कर सकते हैं। केवल आप एग्जाम के टाइम पे भी अपने ब्री-, अ, बीएससी की जो प्रिपरेशन है उसको देंगे तो अब तब भी आप अच्छा स्कोर कर सकते हो। बाकी रेगुलरली आप कर ही रहे हो ना काम वगैरह, जो भी आपने पढ़ा वो तो कर ही रहे हो साथ साथ। स्पेशली एग्जाम में आपको फोकस करना जरूरी है। ऐसा नहीं कि जैम का भी पढ़ रहे हैं, एग्जाम का भी पढ़ रहे हैं, नहीं, केवल एग्जाम का पढ़िए। जब बीएससी का एग्जाम होता है उसके 2-3 दिन पहले तक केवल उस चीज़ की प्रिपरेशन करिए, जैम का भूल जाइए। पर हाँ, जब जैम का पेपर होने वाला है तो केवल और केवल अपना सारा फोकस जैम पे लगाइए। तो मुझे श्योर है कि बच्चा आराम से क्रैक कर सकता है। बहुत बड़ा ऐसा हाइप नहीं है एग्जाम का, ईजिली आप प्रिपेयर कर सकते हो। ऑल द बेस्ट एवरीवन। कोई भी डाउट हो नीचे कमेंट सेक्शन में छोड़ देना।